तो इंग्लेंड के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में सरमनाख हार के बाद अब दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए भारत्य टीम में कई सारी बड़ी बड़ी चेंजिस वी हैं जहां दूसरे टेस्ट मुकाबले से पहले ही भारते टीम स्कुएट से केल साहूल और रविंदर जडेजा ये दो बड़े खिलाडी बाहर हो चुके हैं ये दोनों ही खिलाडी दूसरे टेस्ट मेच में इंग्लेंड की खिलाफ नहीं कहल पाएंगे आपको बड़ारी की रविंदर जडेजा पहले टेस्ट मुकाबले के चोथी दिन इंजुट हो गये थे इन्ने हैं स्ट्रिंग इंजिरी वेटी इसे के साथ रविंदर जडेजा दूसरे टेस्ट मुकाबले से पूरी तरह से बार हो चुके हैं जबकि केल जाहूल ने भी टीम मेनेजमेंट से सिकायट की थी कि उनके दाहिने क्वाडरिशिप्स में दर्द है और इसी वज़ा से केल जाहूल को भी दूसरे टेस्ट मुकाबले से बाहर कर दिया है बीजटाय ने ओफेशली स्टेटमेंट आर चुका है बीजटाय का जहां बीजटाय ने रिप्लेस्मेंट भी एनॉंस कर दिया है आपको बदारिक इंडिया व्स इंगिलेंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की ये सिरीज खेली जा रही है पहले टेस्ट मुकाबला हार चुकी है टीम इंडिया अब बारी दूसरे टेस्ट मुकाबले की है जहां भ हारते टीम स्क्वाड में सामिल कर लिया है मिडल ओडर बल्ले बार सरफरास खान को जिन्होंने काफी खूब परफार्म किया है डोमेस्टिक ग्रिगेट में भर के रन बनाएं लगाता है सतक पे सतक लगा कर आएं और इसी वजह से अब फाइनली बीच टीम स्क्वाड में स सामिल किया है जो कि इनका भी परफार्मेस डोमेस्टिक ग्रिगेट में काफी सांदर रहा है तो अब दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए भारते टीम स्क्वाड में इतनी सारी चेंजिस हो गई है तो यहाँ पर सवाल तो सबसे बड़ा ही चाहिए भारते फ्रेंस के मन में क्या होगी भारते टीम की प्लेंग 11 जहां टीम स्क्वाड में विराट कोली भी नहीं दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए और रजक पार्तिदर को टीम में सामिल किया गया था पहले और दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए तो क्या होगी प्लेंग 11 वो कौन से 11 किलारी खे कर दिया है दूसरे टेस्ट मुकाबले के लिए जो कुछ इस तरह से है नंबर एक पर रोहित सर्मा कप्तान नंबर दो सुमन गील नंबर तीन एससवी जैसवाल नंबर चार शिरास अयर नंबर पांच केस भरत विकेट कीपर बैट्समेन नंबर छे दुरूप जोरेल विकेट पंदरा सरफ रास खान नंबर सोला वासिंग्टन सुंदर और नंबर सत्रा पर हैं सवरब कुमार तो यह रहा टीम इंडिया का 17 मेंबर टीम स्कॉइड दूसरे टेस्ट मेंच के लिए अब बात के लिए टीम इंडिया की पले इंगे लेवन दूसरे टेस्ट मुकाबले के इंगिलेंट के खिलाफ तुछ से पहले से वीडियो का ऑफिसली स्पॉंसर एक राउन अलेवन एप जहां पर टीम बनाना खेलना जीतना बहदी आसान है क्योंकि यहां पर काफी जारा कम कंपेडिशन है काफी कम लोग खेलते हैं तो अगर आप अपने टीम बनाएंगे इस Minecraft के खेल सकते शिरी में खेलने के लिए आपको काफी फ्रेंड्स को इनिवाइट करने होंगे और आप मिल्कुल मुफ्त खेल सकते हैं तो फेंटेसी क्रिकेट चेफ में इस एप में आप कल फ़सेगैं भी खेल सकते इस uts keyword करोड़ों भी जीच सकते हैं साथी साथ इस एफ में आप किरिकेट के सोट्स वीडियो भी देख सकते हैं तो है रहा कमाल का अभी फटाफट कराण 11 एप डाउनलोड करिए लिंक डिस्किप्टिन डू कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है बढ़ते हैं वीडियो के और तो बात करें नमबर 4 की तो नमबर 4 पर बड़ी चेंजेस होगी केल साहल बार हो चुके तो उनकी जगह पर टीम इंड़ा के पास ऑप्सन है सरफ रास खान का या फिर रजट पार्टिदर का अनुसार रजट पार्टिदर का टेस्ट डेवियो हो सकता है दूसरे टेस्ट में उन्हे खिलाय जा सकता है जूके रजट पार्टिदर का परफार्मिस काफी सांधार है डोमेस्टिक की रिकेट में काफी गजब के बल्लेबास है बात करें नमबर 5 की तो नमबर 5 पर उंगे इस रास आईर लेकिन मुस्ट लाइकली कुल्दी प्यारों को इस मैस में खिलाए जा सकता है बात के रहें नंबर 10 की तो नंबर 10 परोंगे जस्पीत बुमरा नंबर 11 पर मुहम्मद सिराज तुरी भार्टी टिम की प्लेंग 11 दूसरे टेस्ट मैस के लिए इंगिलेंड के खिराफ इसको ले टीज की जस्ट